मान लो घर में अगर लच्छमी नहीं आ रही किसी कारणवश कोई कार एसा हो गया हो कि आप बहुत मेहनत कर रहे हो सफलता नहीं मिल रही हो लच्छमी प्रवेश नहीं कर रही हो तो महराज बेल का जो फल होता है उस फल के अंदर का जो गुर्दा होता है बेल के फल का अंदर का जो भाग होता है गुर्दा उसको लेकर घर पर आओ और सुखा लो सुखाने के बाद उसको जलाओ जला कर उसकी भस्म तयार कर उस भस्मों को अच्छा बढ़ी आप पीस लो पीस कर कपड़े से चान लो महराज उसको चान कर जब आफ शंकर भगवान का पूजद करने के लिए शिव मंदिर में जाएं महराज किसी भी पाँच प्रदोष या पाँच सुंबार या सुंबार की अश्टमी पढ़ जाए उस दे थोड़ी सी भस्म लेकर जब जाएं घर से उसमें से थोड़ी सी भस्म बेलपत्री के पेड़ के नीचे शिरी कुंद कैश्वर महादेव का नाम लेकर चड़ा दे क्या नाम लेना है कुंद कैश्वर उसी में से थोड़ी सी भस्म जो बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे आपने चड़ाई या बेलपत्री के ब्रक्ष की जड़ में चड़ाई उसको लेकर आओ और वही ब्रक्ष माता पार्वती का नाम लेकर भगवान शंकर के उपर चड़ पाँच परदोश वी पूरे नहीं हो गए और बाबा चाहेगा कि आपका जो लच्ष मेर हुई है यह व्यपार नहीं चल रहा यह काड़े नहीं हो रहा है तोिस भाबा पुसको एक प्रदोश, दो प्रदोश करोगे, तीसरे प्रदोश में तो बाबा धक्का लगा ही देगा, कैसे ही लगाएगे, वो लगाएगे, शंकर भगवान को भस्म अतिप्री है,